दोस्तो एक शादी शुदा खुशाल जिन्देगी जीने का मन किसको नहीं होता है लेकिन हमारी खुटकी की हुई कुछ गलती के वज़ा से शादी सुदा जिन्देगी हमारे लिए सज्जा बन जाता है पार्टनर के साथ जगरा मनमोटाव से लोग कही बार इतना निराश हो जाते हैं कि शादी के नाम से ही उनको नफरत हो जाता है पर दोस्तो हम अगर कुछ चीजों की होश पुर्बक पालन करें तो वही नरग जैसिस्तिती हमारे लिए स्वर्ग बन जाएगा पिसले वीडियो में मैं महिलाओ के लिए फाइप टिप्स बताई थी तो आज मैं पुर्षों के लिए फाइप टिप्स लेके आई हूँ जिसे फॉलो करके बहुत आसानी से आप अपनी वाइप की दिल चीच सकते हैं और एक अच्छी लाइफ लीड कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं टिप्स नंबर वन है दूसरे फीमेल की तारीफ वाइप के सामने ना करें क्या आप बहुत ही ओपेन माइंडेड इंसान हैं और सब की तारीफ कर देते हैं तो साथान दस्तो अगर आप कोई और फीमेल की तारीफ अपने वाइप के सामने करेंगे तो इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा कोई भी महिला वो वाइफ वो या गर्लफरेंड अपनी हस्पेंड या वाइफरेंड के मुझ से दूसरे औरत के तारीफ सुनना पसंद नहीं करती है अगर अब बार बार ऐसा करेंगे तो वो आपसे चीड़ जाएगी और ऐसे प्यार कम होता जाएगा तो टिप्स नमबर टू है दोस्तों ज्यादा अधिकार ना दिखाए बहुत लोग ऐसे होता है जो बहुत ही ज्यादा अधिकार दिखाते है अपनी वाइफ पर अगर आप ऐसा करते हो और आपको ये आदत है तो इसको जल्दी से जल्दी सुधार लेजे क्योंकि अगर आप ज्यादा रिकार दिखाओगे और ज्यादा सन में रखना चाहोगे तो वो आपको प्यार नहीं करेगी तो अच्छा ये होगा आप वाइप के साथ एक अच्छी फ्रेंट की तरह बढ़ताओ करें इससे आप दोनों की बॉर्णिंग भी स्ट्रॉम होगी तो टिप्स नम्मर थ्री दोस्तो कुकिंग दोस्तो क्या आपको खाना बनाना आता है अगर एंसर हाँ है तब तो कॉंगराचुलिशन क्यूंकि महिला अधिकतर उन पुरुशों को ही पसंद करते हैं जो कभी कभी किचन में जाके कुछ डिश उनके लिए बनाते है तो मेल वाली इगो को कभी कभी साइड रखके कुछ कुछ कुकी ज़रूर ट्राइ किजिए और दोस्तो बीजी में मैं एक बात बोलना चाहती हूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रहे है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है कि इस टाइप का वीडियो मैं और सर्प्राइस एवंग गिफ्ट दोस्तो सर्प्राइस पसंद नहीं होती है ऐसे इंसान कम ही मिलती है एक लड़की सब कुछ छोड़के आपके पास आती है आपसे शादी करके आपका मैक्सिमम सब कुछ काम भी कर देती है सब कुछ आपके लिए करते तो आपका फर्ज बनत दोस्तो गिफ्ट का मतलब कोई परासा गिफ्ट या बहुत पैसे की बात नहीं है, बहुत चोटी-चोटी चीजों से आप उनको खुश कर सकती हो, जैसे माली जी कभी बाजार गए तो कोई फूल लाए, कभी चॉकलेट ले आए, तो अचानक से अगर आप उनको दोगी कि दे स्पेशल मैसुस करेगी, और दोस्तो सर्प्राइज और एक तरह से हो सकती है, कि आप कभी-कभी टूर प्लान कर सकते हो, उसे बिना बताए, या फिर उसको रेस्टोरेंट में भी ले जा सकते हो, अचानक बिना बताए, तो ये सबसे बहुत ही खुश होगी, और बहुत ही स सब पे समान असर करता है, क्योंकि तारीफ बहुत ही असरदार एक चीज़ है, तो आप अपनी वाइप की तारीफ कभी-कभी करना बिल्कुल भी मत भूले, जैसे मालीजी वो कोई अच्छी कुकिंग करती है, तो बताए कि आज आपका खाना बहुत ही टेस्टी बनी है, या फिर वो कभी कहीं आप लोग निकल रहे हैं, तो आचानक बताना कि आज तो आप बहुत ही सुन्दर लग रहे हो ज्यादा, ऐसे करके कभी-कभी रिगुलर यह चीज़ मत करना, कभी-कभी आप ऐसे तारीफ कर दीजिए, तो उसको बहुत ही अच्छा लगेगा, तो दोस्त आज के लिए इतना ही ऐसे ही हेलफूल वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बाइ बाइ